भारत सरकार के स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा दिनांक 8 सितंबर 2020 को जारी दिशा निर्देश के तहत कक्षा नौवीं से बारहवीं के विद्यार्थियों को डाउट क्लासेस संचालन हेतु जिला मुख्यालय सासाराम के अति प्रतिष्ठित संत पॉल स्कूल में तैयारियाँ पूर्ण कर ली गई हैं। विद्यालय के माननीय चेयरमैन शिक्षाविद डॉक्टर एस पी वर्मा ने बताया कि विभाग द्वारा जारी मानकों को ध्यान में रखते हुए सभी विद्यार्थियों की सुरक्षा के दृष्टिकोण से विद्यालय परिसर में स्वसंचालित सैनिटाइजर यंत्र, स्वसंचालित साबुन यंत्र, नवनिर्मित शौचालय, ऑनलाइन शुल्क भुगतान सुविधा इत्यादि का प्रबंध कराया हुआ है। इन आधुनिक सुविधाओं के बीच विद्यालय परिसर में विद्यार्थियों को एक दूसरे से छह फीट की दूरी पर कक्षा में बिठाया जाएगा। साथ ही कोई भी विद्यार्थी एक दूसरे का सामान इस्तेमाल नहीं करेंगे। विद्यालय में प्रवेश करने पर एक एक मीटर की दूरी बनाते हुए सीधा कक्षा में अपने स्थान पर बैठेंगे। कोई प्रार्थना सभा का आयोजन विद्यालय परिसर में नहीं किया जाएगा। साथ ही नौवीं से बारहवीं के सभी कक्षाओं का संचालन कुशल शिक्षकों के नेतृत्व में विद्यार्थियों के सभी डाउट क्लास का निराकरण हेतु तैयारी पूर्ण कर ली गई है। सभी विद्यार्थियों एवं शिक्षक शिक्षिकाओं तथा कर्मचारियों के लिए हर समय मास्क पहनना आवश्यक होगा। विद्यालय प्रबंधन के द्वारा स्थानीय डॉक्टर से संपर्क कर विद्यार्थी के स्वास्थ्य के लिए काउंसलिंग का भी आवश्यकता अनुसार अनुसरण किया जाएगा। उक्त सुविधाओं को देखते हुए विद्यालय के अभिभावकों में भी विद्यालय प्रबंधन के प्रति विश्वास देखी जा सकती।
एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में आ सकते हैं।
जी।
तो इसको देखते हुए सेंट पॉल स्कूल में किस तरह की तैयारी की जा रही है?
सरकार का जो प्रावधान है उसके हिसाब से हमारे यहाँ जो जो निर्देश आया है उसका सबका पालन हम लोग कर रहे हैं। उस संदर्भ में सरकार ने कहा है कि पहले तो डिस्टेंसिंग का रहना चाहिए तो छः फीट की दूरी तो आपने देखा होगा कि घेरे बना दिए गए हैं हर एक क्लास के आगे और बेंचेस भी लगा दिए गए जिसमें हर एक बेंच पर एक ही लड़का बैठेगा और क्रॉस करके बैठ रहे हैं वो तो मैक्सिमम पंद्रह से बीस लड़कों का एक क्लास अरेंज किया गया है। दूसरी बात है कि सैनिटाइजेशन के लिए हम लोग मशीन खरीद चुके हैं, जिसको कि सुबह, दोपहर, शाम तीन बार हम लोग सैनिटाइज़ करेंगे क्लास को, क्लासरूम को और हर एक फ्लोर में एक सैनिटाइज़र भी लगाया गया जिसमें वो अल्कोहल वाला जो सॉल्यूशन होता है वो हम लोग रखे हुए हैं और दूर से ही हाथ जैसे वो करता है लड़का उस पर गिरेगा तो वो अपना सैनिटाइज़ कर लेगा। बाथरूम में जितने भी बाथरूम हमारे पुराने थे वो सारे नए बना दिए गए हैं और उसमें एक सोप डिस्पेंसर भी लगाया गया है। जैसे हाथ नीचे करेगा लड़का तो उसके ऊपर सोप गिर जाता है और सोप से हाथ मलने का। और टीचर्स को हम लोगों ने निर्देश दिया है कि बच्चों का हाथ मलना बार बार कराना चाहिए उन्हें, कम से कम हर एक पीरियड के बाद में या पीरियड तो नहीं, इसमें तो हम लोग उनको क्लासेस ले रहे हैं, ट्यूटोरियल क्लासेस ले रहे हैं। जब कभी भी लड़के जाए टॉयलेट तो उनको बाथरूम करें और हर एक बाथरूम के सामने एक मेड या एक प्यून की ड्यूटी भी दी गई है कि वहाँ पे डिस्टेंसिंग बच्चों का देखा जाए। और इसके साथ ही साथ जैसे छुट्टी हुई तो उसको हम लोगों ने अलग अलग वर्गों को अलग अलग तरीके से बांटा है कि अगर किसी भी लड़का को क्लास में जाता है तो पहले सपोज़ करिए कि आठवां और नौवें क्लास को हम लोगों ने तीन पीरियड या दो घंटे का टाइम दिया है, फिर नौवें दसवें को दिया है, फिर ग्यारहवें बारहवें को अलग अलग समय दिया गया। इसलिए एक जगह कभी भी बच्चे एकत्रित नहीं हो पाएँगे। जब कभी वो मैक्सिमम एकत्रित होंगे तो चालीस पचास या साठ या सत्तर यही लड़के इकट्ठे हो सकते हैं स्कूल में, और सत्तर वो जाएँगे तो फिर नए सत्तर आएँगे। ऐसे करके हम लोगों ने डिस्टेंसिंग किया है। रूटीन का भी व्यवस्था किया है कि किस तरह से हम लोग रूटीन चलावेंगे। टीचर्स को बताया गया है कि बच्चों में उठ करके मिलने की प्रवृत्ति या दोस्तों में एक दूसरे से गले मिलने की प्रवृत्ति को रोका जाए। आपने देखा होगा कि हर एक जगह उस तरह के पोस्टर्स लगाए गए हैं विद्यालय में, चाहे आप एंट्री पॉइंट से लेकर के हमारे क्लासरूम में जाइए, वरंडे में जाइए, सब जगह पोस्टर्स लगाए गए हैं। और हम लोगों ने इसके अलावा एक और व्यवस्था की है जो अभी बहुत ही यूनिक है। हमने छः बेड का यहाँ एक नर्सिंग होम या हॉस्पिटल का ये बनाना है, वो उसका बन चुका है सारा। हम समझते हैं दशहरे आते आते तक वो इनॉग्रेट हो जाएगा। यही सारी व्यवस्थाएँ की गई हैं जिससे हमारे सारी संस्था में देखेंगे कि बच्चों को सुविधाएँ हो, गार्जियंस को सुविधाएँ हो। और सबसे बड़ी बात है कि गार्जियंस का जब तक इसमें हमारा उनका मनोबल बढ़ेगा नहीं और वो हम पे विश्वास नहीं करेंगे तब तक लड़के नहीं भेजेंगे। इसके लिए सरकार ने प्रावधान किया है कि एक लेटर, उनसे कंसेंट लेटर भी मंगाया जाए, उसको भी लिख करके हम लोगों ने हर एक गार्जियंस के घर घर भेजा है और उसका रिस्पांस आ रहा है, वो लिख करके भेज रहे हैं। जो लड़के का लिख करके आएगा उन्हीं को हम लोग यहाँ एडमिट करेंगे या पढ़ाएंगे।